जिस प्रकार सोना एक स्वाभाविक क्रिया है, ठीक उसी प्रकार सोते समय सपनों का आना भी एक स्वाभाविक क्रिया है। हर सपना हमारे भविष्य को लेकर कुछ न कुछ संदेश देता है। क्या आपने सपने में कभी लेन देन या पैसों से संबंधित सपना देखा है? अगर हाँ तो चलिए जानते हैं कि स्वप्न शास्त्र के अनुसार इसका क्या अर्थ होता है। जब देखें करारे और नए नोट सपने में अगर कोई आपको करारे और नए नोट देते हुए दिखाई देता है तो स्वप्न शास्त्र में माना गया है कि यह सपना आर्थिक स्थिति के मजबूत होने का संकेत देता है। इसका अर्थ है कि आपकी आय में वृद्धि हो सकती है और आर्थिक तंगी से निजात मिल सकती है। अशुभ होते हैं ऐसे सपने यदि सपने में किसी व्यक्ति को सिक्के खंकते हुए दिखाई दें तो ये दुर्भाग्य का प्रतीक हो सकता है। इस सपने के अनुसार निकट भविष्य में व्यक्ति को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। वहीं, अगर आप सपने में जमीन पर गिरे हुए पैसे उठाते हैं तो ये धन हानि की ओर इशारा करता है। ये है एक शुभ संकेत स्वप्न शास्त्र के अनुसार, यदि आप सपने में स्वयं को बैंक में पैसे जमा करते हुए देखते हैं तो यह एक शुभ संकेत होता है। इस सपने का अर्थ है कि अचानक धन लाभ के योग बन सकते हैं। सावधानी बरतने की है जरूरत। स्वप्न शास्त्र में माना गया है कि जब आप सपने में पैसे खो देते हैं या फिर कटे फटे नोट देखते हैं तो यह इशारा करता है कि आप धन संबंधित मामलों में लापरवाही बरत रहे हैं। इसके कारण आपके बनते हुए कामों में रुकावट उत्पन्न हो सकती है। ऐसे में आपको लेन देन, निवेश और कमाई में सावधानी बरतनी चाहिए।